किसावन भायू महिंद्रा 545 डी आई एक्सपी प्लस 47 हपी का ट्रेक्टर इस ट्रेक्टर का माईलेश टेस्ट आज करेंगे कहीं सारे भायों की कमेंड भी थी और इस ट्रेक्टर का करना था कहीं टाइम से तो यहां पर हमने टंकी कर दिये फूल हिला के और इसी हिसाब से हम करेंगे धक्कन करो बंद भाई साब और यह जो माप वाली बोतल है इससे बाद में डालेंगे जो भी है वह लेल भाई बोतल भी लेले च्छे मिनट चलांगे च्छे मिनट चलांगे चेक करेंगे सोला सो आर्पिम पर ट्रेक्टर चलाएगा कर दो श्टार्ट भाई साब सोला सो आर्पिम पर चलांगे नो अलवाली कल्टिवेटर रहा इसके पीछे करो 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 एक मिनट पर राइस स्टार्ट एक मिनट हुआ अभी महिंद्रा भूमिपूत्र पान सो पिच्चत्तर कहीं भाईयों कि इसके बारे में कमेट भी थी और काफी टाइम से ये बागी था दबाईन चलो दबाके चलो दबाके थोड़ा इसके अंदर थोड़ी जगा की कमी है आज तो वो भी हम नेक्स टाइम इसके अंदर इसी टेक्टर का दूसरा बना देंगे वीडियो महिंद्रा पांसो बिच्टर के बारे में मैंने सुना था कि काफी ज़्यादा तेल ले रहा है तो इसलिए आपपा बना थे खवार वीडियो अबस्ड़ रहा है वीडियो जिए खवार वीडियो वीडियो इसके बाह दोड़ी यज वीडियो भाई हो यह 47HB का ट्रेक्टर आता है और इसे अगर फूल एक्षिलिटर के साथ हम जब चलाते हैं जैसे 1900 से 2000 आर्पीम पर यह पूरी ताकात के साथ में जब चलता है तब फिर एवरेज में बहुत ही जादा डिफरेंस चलता है जब हम ट्रेक्टर चलाते हैं खेत के अंदर किसान आम किसान जब ट्रेक्टर चलाता है वो 1600 से 1700 पर ही चला है तब ही बेस्ट माइलेज मिलता है अगर आप फूल एक्षिलिटर के साथ में चलाएंगे तो ज़्यादा है टाइम के अंदर भी ज़्यादा डिफरेंस पढ़ने वाला कोई नहीं है लेकिन फालतुका जो है डीजल वह ज़्यादा उठाएगा तीन मिनट जाने कि अभी दो मिनट हुआ है एक मिनट पर हमने स्टार्ट किया था छे मिनट चलाएंगे छे मिनट चलाके फिर डालेंगे तेल बाई साब ने बदाया कि तीन चार लिटर लेता होगा फिर भी चेक करेंगे तो अब आए तो चुझा के टायर में यह ट्रेक्टर तो टायर के इसाब से भी डिफरेंस पड़ता है कहीं बाई तो एक बाई का मैंने वीडियो देखा था जिसके अंदर बताया कि महिंद्रा का 9 लिटर रिजल ले रहा है तो यह भी होता है कहीं भाई उसे जब बीना मतलब गया तो फिर कहीं डेक्टर क के गुण काता है जबकि उसके अंदर इतने गुण होते नहीं या फिर उसकी फाल तो बुरा ही करते है वह कोई-वह न, कोई रीजन होता है पांसो पिच्टर सेटालिस एच्प का डिरेक्टर है इसे फूल एक्सिडिटर में चलाएंगे तो फरक तो पड़े गई बागी जो आम किसान है वो किस तरीके से चलाता है और उसके हाथों से जब हम एवरिज निकाल दें तब ही पका परफेक्ट पता चलता है यहां पर भाई साब असुक भाई है असुक भाई पतेल है जो कि उनका खुद का डेक्टर है वह और वही चला रहे हैं जैसे चलाते हैं वैसे ही इस बार थोड़ी जगा की कमी रहेगी इनके पास में इत्ती मतलब की सभी जगा पर या सरसोब लगाया हुआ है तो जगा इत्ती खाली भी अब ये राइट पास में डो चुके हैं और इसी ट्रेक्टर का भाई एक बार और भी निकाल लेंगे जब इनके पास में जगा खाली होती है या फिर हम कहीं और प्लान करेंगे आज आज यहीं पे निकाल के देख लेते हैं हमें अंदजा मिल जाता है कि भाई क्या तेल ले रहा है आकिकत में अभी जश्ट 30 सेगंड बागी है आम किसान जैसे चलाता है वेसे ही हर भाई चला के हम टेस्ट करते हैं यह नहीं है कि फिर कंपनी वाले डेमों करते हैं इसे भाई साब यहीं पे गुमा लो अभी बस 10 सेगंड बचे हैं थोड़ा स्टार्ट भी पहले किया था बस बस ओके वहीं पर जहां पर हमने रखा था वहीं पर टेस्ट करेंगे ताकि क्या यह जगा का उपर नीचे नहीं हो महिंद्रा पांसो बिच्चतर एक्सपी प्लस बस यह सही था बस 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 यह सही था ओके बंद कर दो खोल भाई डखन खोल जल्दी महिंद्रा पांसो बिच्चतर मैंने तो यह एक वीडियो के अंदर देखा था बहुत ज्यादा थिल ले रहा था इसे सबसे रुख जा यह है अपनी माप वाली बातल डाल भाई इस माप से आरा है भाई थोड़ा इला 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 बस ही लेगा नहीं असे ही था इतना ही डाला था हमने डाल परफेक्ट कर इतना था ओक के एक दो तीन चार पांच लिटर पांच का एवरेज बैठ रहा है इसका सोला सो अर्पीम पर एक गंटे हम लगातार चलाएंगे तो पांच लिटर का एवरेज इसका बैठ रहा है जबकि मैंने एक वीडियो के अंदर देखा था कि नौ लिटर तेल ले रहा है किसी भाई ने दिखाया था ठीक है तो वह सरा सर गलत है यहां पर जो भी है वह जो किसान चलाता है वैसे हम चलाते हैं और आम किसान वहीं चला रहा है ठीक है तो इस हिसाब से इसने यह तेल लिया और एक बार और भी टेस्ट कर लेंगे अपन ठीक है कहीं बार तो भाई यो यह था माहिंद्रा 575 एक्सपी प्लस का मायलेज टेस्ट और अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें सेर करें और भाई की चैनल को सब्सक्राइब जरू करें धन्यवाद जय जवान जय किसान मिलतें नेक्स वीडियो के अंदर जय हिंज जय भारत